हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। और बच्चों, आज हम लोग आनुवंशिकी एवं जैव विकास का तीसरा वीडियो लेक्चर लाए हैं और इसमें हम लोग प्रश्नों की सीरीज़ को आगे बढ़ाएंगे और शुरू करते हैं प्रश्न संख्या 12 से, यानी 12 से। आर्कियोपटेरिक्स इस पृथ्वी पर रहते थे। तो आर्कियोपटेरिक्स इस पृथ्वी पर रहते थे। चार ऑप्शन है, 300 मिलियन ईयर्स एगो यानी 300 करोड़ों वर्ष पहले, 250 यानी 250 मिलियन ईयर्स एगो 250 करोड़ों वर्ष पहले, और 210 मिलियन ईयर्स एगो 210 करोड़ों वर्ष पहले, और 180 मिलियन ईयर्स एगो यानी 180 करोड़ों वर्ष पहले। तो इसमें सही ऑप्शन जो है 180 मिलियन ईयर्स एगो है। क्वेश्चन नंबर 13 में है, किसी जीव की जीनी संरचना कहलाता है। क्या कहलाता है बच्चों? चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला है लक्षण प्रारूप या फेनोटाइप, दूसरा है आनुवंशिकी, तीसरा है जीन प्रारूप और चौथा है विभिन्नता। तो किसी जीव की जीनी संरचना क्या कहलाती है? जीन प्रारूप। क्वेश्चन नंबर 14 में है, मेंडल ने अपने प्रयोग के लिए बगीचे में उगाए उगाए जाने वाले किस पौधों का चयन किया था? चार ऑप्शन है, साधारण मटर, उड़हुल, गुलाब और शहतूत। तो इसका सही आंसर है साधारण मटर यानी गार्डन पी। क्वेश्चन नंबर 15 में है बच्चों, अफ्रीकी मानव का सबसे निकट संबंधी है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, चिंपैंजी, गोरिल्ला, बंदर और गिलहरी। तो इसमें चार ऑप्शन में से सबसे जो निकट संबंधी वो है चिंपैंजी। क्वेश्चन नंबर 16 में है, आनुवंशिकता का पिता कहा जाता है। चार ऑप्शन बच्चों दिया गया है, ग्रेगर जॉन मेंडल, दूसरा है चार्ल्स डार्विन, तीसरा है लेमार्क और चौथा है ह्यूगो डिव्राइस। तो इसका सही आंसर है Gregor John Mendel. Question number 17 या 17 में है बच्चों, उपार्जित लक्षणों का सिद्धांत किसने दिया था? तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, ए में है लेमार्क, बी में है डार्विन, सी में है मेंडल और डी में कोई नहीं। तो जैसा कि आपको पता है कि उपार्जित लक्षणों का सिद्धांत जो है वो लेमार्क ने दिया था और इसका सही आंसर है लेमार्क। लेमार्क एक प्रसिद्ध वैज्ञानिक थे जिन्होंने उपार्जित गुणों का सिद्धांत दिया था। और बच्चों, मैं आपको इसी वीडियो में बता दूं कि उपार्जित गुण वह गुण है जो जन्म के बाद जीवन काल में किसी भी समय जीव पर्यावरण से, वातावरण से सीखता है और नए गुणों को अर्जित करता है, नए गुणों को प्राप्त करता है, ऐसे गुण क्या कहलाते हैं? उपार्जित गुण कहलाते हैं। तो इस गुणों के सिद्धांत को सबसे पहले लेमार्क ने प्रतिपादित किया था, उन्होंने दिया था। तो इसका सही आंसर है लेमार्क। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राकृतिक चयन द्वारा प्राणियों का विकास किसका कथन है? ऑप्शन है पहला डार्विन, दूसरा है मेंडल, तीसरा है लेमार्क और डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है डार्विन, क्योंकि बच्चों डार्विन एक प्रसिद्ध वैज्ञानिक थे और डार्विन ने ही एक नौकायान की सहायता से पूरे देश, पूरे विश्व में भ्रमण किया और समुद्र से नौकायान करके अलग-अलग द्वीपों पे गए और वहाँ के जीव जंतुओं का अध्ययन किया। तो उन्होंने अपना सिद्धांत बनाया कि इस धरती पे जितने भी जीव हैं वो प्रकृति द्वारा ही चयन किए जाते हैं और प्रकृति ही उनको चुनती है और उनका विकास करती है। तो ये कथन जो है डार्विन ने दिया था। तो बच्चों, इस आनुवंशिकी और जैव विकास में जितने भी प्रश्न हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कर रहे हैं उनको आप अधिक से अधिक अभ्यास कीजिए और इस वीडियो से अगर थोड़ा सा भी आपको फ़ायदा मिला हो, अगर आपको लगता है कि यह वीडियो आपके लिए उपयोगी है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें बच्चों। और जो भी विद्यार्थी इस चैनल पे पहली बार आए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि अधिक से अधिक आपको नोटिफिकेशन मिले। जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूं आपको तुरंत नोटिफिकेशन प्राप्त हो जाए। ठीक है, तो मिलते हैं हम लोग फिर इस आनुवंशिकी और जैव विकास के चौथे चैप्टर में। और हाँ बच्चों, अगर आपको जनन से संबंधित कोई प्रश्न है तो इस कोने पे, वीडियो के कोने पे आई बटन है, आई बटन को आप क्या करेंगे, प्रेस कर लेंगे और वहाँ जनन संबंधी सभी ऑब्जेक्टिव सीरीज आपको प्राप्त हो जाएंगी। धन्यवाद।